अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें चलो हल्वा बनाना स्टार्ट करते हम एक कटोरी सूजी ले लिया है कुछ ड्राइफ रूट्स ले लिया है आप अपने वर्डिंग और भी ड्राइफ रूट्स एड़ कर सकते हो गडही को करहा है अब इसमें घी डालेंगे इसमें ड्राइफन फ्राइब करेंगे मेडियम फ्लेफ पे इसे यॉड़्डन कर लेना है डाय फ्रोट्स हमारे गौल्डन ब्राउन हो चुके हैं इसको ठंडा होने के लिये रह देigkeitenगे अब गोले को कट करेंगे गोले की पतली काजू और बादाम को भी ऐसे ही कट कर लेंगे सभी ड्राइफ रूट्स को कट कर लिया है घी हमारा गरम हो चुका है अब सूजी को भून लेंगे मेडियम फ्लेम पर इसे भून लेना है हलवा बनाने के लिए हमेशा बारिक सूजी का ही यूज करेंगे इसे अच्छे से हलकी हाथों से फ्राइ करते रहना है सूजी के हलवे में एक सीक्रिट और है हम एक चमच बेसन एड़ करेंगे इससे हमारा कलर भी बहुत अच्छा आएगा और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगेगा एक बार आप इस ट्रिक से हलवा बना कर देखें इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सूजी हमारे अच्छे से बुन चुकी है अब इसमें पानी एड़ करेंगे जिस कटोरी से हमने सूजी नी थी उसी कटोरी से तीन कटोरी पानी डालेंगे पानी डालने के बाद इसे अच्छे से चलाते रहना है अब इसमें चीनी को एड़ कर लेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एड़ करें मेडियम फ्लेम पे रखना है गैस को चलाते रहना है नीचे लगना नीच चाहिए बिल्कुल भी सूजी का अलवा हमारा गाड़ा होने लगा है अब इसमें ड्राइ फ्रूट्स एड़ कर लेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे HEY सूजी का हलवा हमारा रैडि हो चुका है इस रेसिपि को घर पे जरू ट्रै करें यह बहुत ही इजी एंड टेस्टी है इसे ड्राय फ्रूट से डेकोरेट कर लेंगे अलवे की रैसीपी पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कमिंट एंड शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो